नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं CineMahaul और मैं अजय ब्रह्मात्मज। आज मैं ओटीटी पर बात करूंगा। मुझे लगता है कि मनोरंजन की खेती जो चल रही है देश में, उसका एक बटाईदार ओटीटी बन चुका है। वह अपनी हिस्सेदारी निभा रहा है और हिस्सा भी ले रहा है। यह क्रम धीरे धीरे बढ़ रहा था आगे पिछले तीन चार सालों में, लेकिन तब रफ्तार बहुत धीमी थी। सदस्यता इतनी नहीं थी कि उसको बहुत जाहिर किया जा सके। लेकिन पिछले दिनों जब ये महामारी आई कोविड नाइन्टीन और लोग घरों में बंद हुए, तो हम सभी जानते हैं कि मनोरंजन आज हमारी ज़रूरत है। रोटी, कपड़ा और मकान की तरह मनोरंजन भी एक ज़रूरत बन चुकी है। भारतीय संदर्भ में बात करें तो टीवी और फिल्म, ये दो ऐसे माध्यम हैं जो सस्ते तरीके से मनोरंजन उपलब्ध करवाते हैं दर्शकों को, और दर्शक इन्हें टूट कर देखते हैं। अब ये हुआ कि न तो टीवी पर कोई नया शो आ रहा था, मतलब शो तो आ रहे थे, उसके नए एपिसोड्स नहीं आ रहे थे क्योंकि शूटिंग बंद हो चुकी थी। फिल्में नहीं आ पाती थी क्योंकि थिएटर बंद हो चुके थे। ऐसे में ओटीटीपी ओटीटी एक सार्थक विकल्प के रूप में सामने आया और धीरे धीरे उसने अपनी बढ़त बनानी शुरू की। अब धीरे धीरे आंकड़े आ रहे हैं और जैसे ही ये साल ख़त्म होगा मार्च में, उसके बाद से हर मीडिया हाउस और ऐसी एजेंसीज की रिपोर्ट्स आ जाएंगी कि इस बीच में पिछले एक साल में ओटीटी ने कितनी बढ़त हासिल की। नहीं, अभी तक जो संकेत मिल रहे हैं और जो संकेत मिलने शुरू हो गए थे मार्च के तुरंत बाद अप्रैल में ही, सिर्फ एक महीने में ही दर्शकों की संख्या, सब्सक्राइबर की संख्या बढ़ गई थी। उसके बाद से पिछले साल अक्टूबर में कुछ एक रिपोर्ट आई है जिसके अनुसार लगभग तेईस परसेंट, बीस से ज़्यादा प्रतिशत दर्शक बढ़े हैं। और यह ग्रोथ बहुत ही काबिल गौर है, क्योंकि भारतीय संदर्भ में ओटीटी की ये पहुँच नहीं थी। पिछले साल भर में वह प्रक्रिया इतनी तेज़ी से हुई है कि जो 10 साल में सफ़र तय होना था या जो सात आठ साल में सफ़र तय होना था, वो पिछले 10 महीनों में हो गया। तो ऐसा लगता है कि ओटीटी अब कहीं जाने को नहीं है। हालाँकि इस फरवरी महीने में आपने देखा होगा कि यशराज फिल्म्स ने पहले फ़िल्मों की घोषणा की, रिलीज़ की तारीख है, उसके भी पहले सलमान खान ने अपनी फ़िल्म की घोषणा की और फिर तो धड़ाधड़ फटाफट सारे निर्माता अपनी फ़िल्मों की रिलीज़ की तारीखें सुनिश्चित करने लगे। और अभी ताज़ा जानकारी और आंकड़ों के अनुसार लगभग 75 से 100 फ़िल्मों की रिलीज़ डेट आ चुकी है। सिर्फ़ इसी महीने में, मार्च में अभी 12, 19 और 26 को एक एक दिन में पाँच पाँच छः छः आठ आठ फ़िल्में हैं। कुल मिला के 25 फ़िल्में हो जाएँगी। और थिएटर में दर्शक गायब हैं, दर्शक जा नहीं रहे हैं, आज भी हिम्मत नहीं हो रही है क्योंकि अभी तक टीका सभी को लगा नहीं है। हाँ, टीका अगर लग जाएगा तो उसके बाद की स्थिति थोड़ी सी अलग हो जाएगी। फिलहाल ओटीटी एक बड़ा भरोसा है, लेकिन जब थिएटर में फ़िल्में रिलीज होंगी और ओटीटी पर एक अंतराल के बाद आएँगी तो जो फ़िल्म प्रेमी हैं, जो तत्काल और तुरंत फ़िल्म देखना चाहते हैं, उनमें से ज़रूर कुछ हिम्मत करेंगे। लेकिन मेरा अपना मानना है, जैसा कि दक्षिण के सुपरस्टार विजय के साथ हुआ, विजय की फ़िल्म मास्टर आई थी तो दर्शक गए देखने के लिए और दो हफ्तों में उस फ़िल्म ने 250 करोड़ का व्यापार किया। वो वहाँ फ़ैन फॉलोइंग है। हिंदी फ़िल्मों के संदर्भ में मुझे लगता है कि अगर सलमान खान या अक्षय कुमार की फ़िल्म आ, आएगी तो ज़रूर उसको दर्शक मिलेंगे और दर्शक घर से निकलेंगे भी उन फ़िल्मों को देखने के लिए। फ़िलहाल मैं ओटीटी पे बात कर रहा हूँ कि ओटीटी की हिस्सेदारी कैसे बढ़ते जा रही है मनोरंजन के कारोबार में, मुनाफा बढ़ता जा रहा है। कुछ एक आंकड़े जो मैंने नोट किए उसके अनुसार यह है कि इनके यूज़र की संख्या 22 मिलियन से बढ़ के 29 मिलियन होने जा रही है इसी साल। और ऐसा कह रहे हैं कि 2025 तक में यह कारोबार बढ़कर अरबों का हो जाएगा। और उस अरबों के कारोबार में निश्चित रूप से सारे ओटीटी प्लेटफॉर्म अपना अपना हिस्सा, केक का अपना अपना हिस्सा पाने की जुगत में लगे हुए हैं। इसके लिए वे ओरिजिनल कंटेंट बना रहे हैं और फ़िल्में खरीद रहे हैं। और एक अनुमान है कि 2025 तक ओटीटी का कारोबार दो सौ सैंतीस अरब हो जाएगा। सोचिए कितने पैसे वहाँ लगे हुए हैं, जबकि 2019 में यह सिर्फ़ 42 अरब का कारोबार था। लगभग पाँच गुने की बढ़ोतरी। तो इसी से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ओटीटी पे क्या होने वाला है। ओटीटी ने पिछले दिनों क्या किया कि जब देखा कि यहाँ बैंडविड्थ की दिक्कत है और दर्शक उनकी एचडी क्वालिटी की फ़िल्में नहीं देख पा रहे हैं, उसको लोड करने में, उसको देखने में दिक्कत होती है, उसकी स्ट्रीमिंग में दिक्कत होती है, तो उन्होंने उस रिजोल्यूशन को थोड़ा कम कर दिया है। जनरली वीडियो 1080 पिक्सल और 750 पिक्सल में हम लोग देखते हैं, अब उन्होंने 480 कर दिया है इसे। ज़ाहिर सी बात है कि इससे वे जो द्वितीय श्रेणी के शहर हैं देश के, टायर टू जिसको कहा जाता है, वहाँ पेनिट्रेट कर रहे हैं, वहाँ घुस रहे हैं। अभी तक पाँच मेट्रो शहरों में, जिसमें दिल्ली, कोलकाता, बॉम्बे, बेंगलोर और चेन्नई है, इन पाँच मेट्रो शहरों में लगभग ओटीटी के बावन प्रतिशत दर्शक हैं, बाकी अड़तालीस प्रतिशत ही उसके बाहर हैं। तो ये रेशियो भी बदलेगा। इसमें जो बयालीस प्रतिशत अभी दिख रहे हैं वो आगे बढ़कर पचास से ऊपर जाएँगे और फिर और आगे जाएँगे। और ये संभावनाएँ स्मार्टफोन के ग्राहकों की संख्या बढ़ने के साथ और बढ़ती जा रही है।
तो जो लोग ये मान रहे थे कि अब थिएटर खुल गए हैं, अब ओटीटी तो कुछ कर नहीं पाएगा, उनको ये भी बता दूं कि नेटफ्लिक्स ने अभी कुछ दिनों पहले अपने 41 नए शोज़ की घोषणा की है और जिसमें तेरह तो फिल्में हैं, उससे भी ज़्यादा वेब सीरीज़ हैं, उसके अलावा कॉमेडी शोज़ हैं, डॉक्यूमेंट्रीज़ हैं, रियलिटी शोज़ हैं। आप देखें कि ओटीटी प्लेटफॉर्म दर्शकों को डॉक्यूमेंट्री देखने की सुविधाएं भी दे रहा है, जो कि थिएटर के समय में संभव नहीं था। तो इन पहलुओं पर मैं आगे भी बात करता रहूँगा, आपको बताता रहूँगा, आपको आगाह करता रहूँगा। बस आप CineMahaul भी सब्सक्राइब करें, जैसे कि ओटीटी प्लेटफॉर्म सब्सक्राइब करते हैं, और यह तो मुफ्त में है, यहाँ कोई सब्सक्रिप्शन चार्ज भी नहीं है। तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें CineMahaul. नमस्कार।